हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Delhi subordinate service selection board DSSSB की न्यू अपडेट के बारे में, जो कि फ्रेंड्स इसके वेरियस पोस्ट एग्जाम 2024 के एडमिट कार्ड से रिलेटेड है। इसका डायरेक्ट लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जाकर आप इसके लिंक को चेक कर सकते हैं और कैसे आपको आपके एडमिट कार्ड को डाउनलोड करना है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहाँ से आपको लॉगिन करना है व्यू या Download Admit Card करने के लिए। अब फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कौन-कौन सी वैकेंसीज के आपके एडमिट कार्ड जारी हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये नोटिस है एग्जामिनेशन शेड्यूल का। तो यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स एग्जाम डेट देखने को मिल जाती है, टाइमिंग देखने को मिल जाती है, एडवर्टाइजमेंट नंबर, पोस्ट कोड और पोस्ट नेम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं किस डेट पर आपका एग्जाम होने वाला है और उसकी फ्रेंड्स यहाँ पर जो पोस्ट नेम है वो भी आपको देखने को मिल जाती है। अगर आपको नहीं पता, मान लीजिए कि आपका जो एडवर्टाइजमेंट नंबर कौन सा है, वो किस डेट पर है, तो इसके लिए फ्रेंड्स आप dsssb की ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आपका dsssb ऑनलाइन पोर्टल है। और यहाँ पर देखिए क्लिक टू साइन इन का आपको ऑप्शन मिलता है जहाँ से आपको लॉगिन करना होगा। अगर आप भूल गए हैं अपने पासवर्ड को तो फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन भी है। तो अपने फ्रेंड्स से date of birth, roll number और पासिंग ईयर सेलेक्ट करने के बाद आपके पास एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी डालकर आप फ्रेंड्स आपके पासवर्ड को दोबारा से बना सकते हैं। इसके बाद आप क्लिक टू साइन इन पर क्लिक करेंगे, डेट ऑफ बर्थ, 10 का roll number, passing year, password और एक कैप्चा कोड डालकर आप साइन इन यहाँ से कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको प्रिंट एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिलता है। आप चाहें तो प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं या स्टेटस वाले ऑप्शन पर आप जाएंगे तो यहाँ पर देखिए आपने जिस भी पोस्ट कोड के लिए अप्लाई किया होगा वो पोस्ट कोड आपको देखिए यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अब जैसे फ्रेंड्स इस नोटिफिकेशन पर आप आते हैं तो जैसे assistant grade 3 इसका जो पोस्ट कोड है वो है फिफ्टी एट स्लैश तेईस। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फिफ्टी एट स्लैश तेईस आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आप इस पोस्ट को सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद यहाँ से सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो आपका एप्लीकेशन नंबर है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो आप इस एप्लीकेशन नंबर को कॉपी कर सकते हैं या फ्रेंड्स आप नोट डाउन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप आएंगे इस पोर्टल पर और इस पोर्टल पर आने के बाद आपको आपका एप्लीकेशन नंबर देना है और पासवर्ड देना है। अब देखिए अगर आप पहली बार यहाँ पर लॉगिन कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले डेट, मंथ एंड ईयर ये आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसका फॉर्मेट क्या रहेगा तो आपको फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है। और अगर फ्रेंड्स सैंपल के तौर पर मैं बात करूं तो यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले डेट देना है, इसके बाद स्लैश लगाना है, इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर आपको जो ईयर है वो आपको देना है, मंथ देना है और उसके बाद आपको ईयर देना है। तो अगर आपका देखिए यहाँ पर सिंगल डिजिट में मंथ है तो आप इस तरह से एंट्री करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपकी देखिए जो भी डेट ऑफ बर्थ का ईयर है वो आपको देना है।
सेम यही फॉर्मेट में आपको यहाँ पर पासवर्ड लिखना होगा। स्लैश लगाना भी यहाँ पर फ्रेंड्स जरूरी है इस पासवर्ड में। तो आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर डालेंगे पासवर्ड में, इस कैप्चा कोड को फिल करेंगे और उसके बाद लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो ओल्ड पासवर्ड है, मतलब जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपकी यहाँ पर आपकी आ जाती है। इसके बाद आपको एक न्यू पासवर्ड यहाँ पर जनरेट करना होगा। न्यू पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो फ्रेंड्स यहाँ पर न्यू पासवर्ड में आप कैपिटल लेटर्स का, इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर आप जो है अपने स्मॉल लेटर्स का यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पर नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और आप कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यूज़ कर सकते हैं अपने पासवर्ड को जनरेट करने के लिए। तो ये फ्रेंड्स इसका फॉर्मेट रहता है पासवर्ड का। तो नया पासवर्ड आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर जनरेट करना होगा। तो बेसिक स्टेप है नया पासवर्ड जनरेट करने के लिए, पासवर्ड को आप यहाँ पर कंफर्म करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जो ये कैप्चा कोड दिया गया है ये डालने के बाद आप यहाँ से चेंज पासवर्ड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो पासवर्ड है वो चेंज हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर देखिए आपका एप्लीकेशन नंबर और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया होगा वो डालकर आप इस कैप्चा कोड को डालकर लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन नहीं कर रहे हैं, आप मान लीजिए पहले भी यहाँ पर लॉगिन कर चुके हैं, आपने कोई dsssb का एडमिट कार्ड डाउनलोड किया हुआ है, तो फ्रेंड्स उस कंडीशन में आपने पहले पासवर्ड क्रिएट किया होगा। अगर वो पासवर्ड आपको याद नहीं है तो फॉरगेट पासवर्ड पर आप जा सकते हैं। यूजर या लॉगिन आईडी आपको यहाँ पर देनी होगी और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका जो पासवर्ड है वो मिल जाएगा। इसमें फ्रेंड्स जो यूजर आईडी है, लॉगिन आईडी है, वो फ्रेंड्स आपकी वही रहती है जो dsssb के लिए है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको देखिए एप्लीकेशन नंबर देना है और उसके बाद यहाँ से लॉगिन कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने पोर्टल पर देखिए लॉगिन करते हैं और पोर्टल पर लॉगिन होने के बाद आपको पर्सनल डिटेल के साथ में यहाँ पर एक लिंक मिलता है एडमिट कार्ड का। तो एडमिट कार्ड का जो ये लिंक मिलता है यहाँ पर फ्रेंड्स नीचे देखिए आपको यहाँ पर डाउनलोड का एक ऑप्शन मिलता है, डाउनलोड एडमिट कार्ड, आप इस लिंक पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ पर आपको मैसेज मिलेगा e admit card for computer based exam का। तो यहाँ पर आपको name of the candidate, father या स्पाउस नेम, कैंडिडेट का रोल नंबर, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, पोस्ट कोड, कैटेगरी, आपका जेंडर, आपका एप्लीकेशन नंबर, आईडी प्रूफ भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके जो एडमिट कार्ड है उसमें आपको आपकी परीक्षा की तिथि व टाइम आपको मिल जाएगा, उपस्थित होने का समय और गेट बंद होने का समय भी आपको मिल जाएगा। सिग्नेचर और आपके जो थंब इंप्रेशन है ये आपको फ्रेंड्स एग्जाम सेंटर पर ही करने होंगे। आपसे यहाँ पर कहा गया है कि आपको इस ई एडमिट कार्ड को एग्जाम सेंटर पर लेके जाना है along with one original photo ID proof as mention above. तो फ्रेंड जो ऊपर आपने जो आईडी प्रूफ का नंबर आपको दिया गया है वही आईडी प्रूफ आप ओरिजिनल कंडीशन में लेके जाएंगे। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इस जो आपका एडमिट कार्ड है इसको फ्रेंड्स आपको संभाल कर भी रखना होगा, तो इसकी एक एक्स्ट्रा कॉपी आप लेके जरूर जाएं। इसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शंस आपको इंग्लिश में हिंदी दोनों में दिए गए हैं। आपसे कहा गया है शारीरिक रूप में ई प्रवेश पत्र पर फोटो के साथ मेल खाना चाहिए, मतलब फोटो सेम होनी चाहिए। इसके बाद ई प्रवेश पत्र में लिखित गेट बंद होने के बाद आपका फ्रेंड्स प्रवेश नहीं दिया जाएगा। परीक्षा समाप्त होने से पहले परीक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमति नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक घड़ियां, पुस्तक, नोट्स, कैलकुलेटर ले जाना मना है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर व ईमेल आईडी ओआरएस में अपडेट करना सुनिश्चित करें। अगर ये अपडेट नहीं है तो आप dsssb की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर मोबाइल नंबर व मेल आईडी अपना अपडेट कर सकते हैं और अपडेट जरूर कर लीजिएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ और इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, साथ में आपके जो कपड़े या ड्रेस कोड क्या रहना चाहिए तो वो भी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। इसके बाद नीचे आप आएंगे तो आपको एडिशनल इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं जो कि कैंडिडेट ड्यू टू कोविड नाइन्टीन है, वो आप यहाँ पढ़ सकते हैं। साथ में आपको सेल्फ डिक्लेरेशन भी करके लेके जाना होगा, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका कोई सिम्टम्स है या नहीं है वो जानकारी आपको देनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर नाम, roll number, date of exam, exam centre name और सिग्नेचर आपको यहाँ करना है और शिफ्ट आपको यहाँ पर मेंशन करनी होगी। तो ये फ्रेंड्स आपका सेल्फ डिक्लेरेशन रहेगा, जिसमें फ्रेंड्स आपको ये भी लेके जाना है आपके एडमिट कार्ड के साथ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो पब्लिक नोटिस है update mobile number and mail ID का, ये भी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जारी किया गया है, जिसमें आपसे कहा गया है कि अपडेट करना मोबाइल नंबर को, और ये फ्रेंड्स आपका यहाँ पर ज़रूरी रहता है। तो आप dsssb पर लॉगिन करके आपके मोबाइल नंबर को अपडेट आप ज़रूर कर लें। तो मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है कैसे आप dsssb exam 2024 का एडमिट कार्ड Download कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो फ्रेंड्स इसके लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल।